Hello friends, welcome back to our YouTube channel. और आज का हमारा टॉपिक है MySQL के रिलेटेड। तो सबसे पहले जो है MySQL में हम टेबल क्रिएशन का प्रोसेस देखेंगे। उसके अंदर हम टेबल कैसे क्रिएट करते हैं, उसके बाद टेबल के अंदर वैल्यू कैसे इंसर्ट करते हैं, then उस टेबल को अपडेट कैसे करते हैं, then table के डेटा जो रहते हैं उसको डिलीट कैसे करते हैं और टेबल को Drop कैसे करते हैं। ये जो सब प्रोसेस है टेबल से रिलेटेड वो सब जो है हम इस वीडियो में जो बेसिक फंक्शनलिटी रहती है इसमें कवर करेंगे। तो सबसे पहले जो है हमारे पास इसके लिए MySQL का जो ब्राउज़र रहता है, मीन्स जो MySQL का सॉफ्टवेयर रहता है वो चाहिए आपको। जो है MySQL query software जो है नेट पे अवेलेबल है, आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है आपको यूज़र नेम पासवर्ड डालना है सिंपली। उसके बाद आपको येस करना है और आप यहाँ पे ध्यान रखिए कि सर्वर जो होस्ट रहता है वो लोकल होस्ट का जो पोर्ट रहता है 3306, ये कॉमन रहता है बेसिकली, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको यूज़र नेम पासवर्ड एंटर करने के बाद आपको यहाँ पे ओके करना है। ओके, तो जैसे आप देख रहे हैं अभी हम जो है MySQL के ब्राउज़र पे आ चुके हैं। तो यहाँ पे जो है हमको एक हमारा न्यू टेबल क्रिएट करना है। तो यहाँ पे आप राइट साइड में देख रहे हैं, यहाँ पे ऑलरेडी पहले से टेबल बहुत सारे क्रिएटेड है, मीन्स स्कीमा जो है क्रिएटेड है पहले से ही। तो यहाँ पे हम किसी भी एक स्कीमा पे जाके राइट क्लिक करेंगे और यहाँ से जो है हम क्रिएट न्यू स्कीमा करके जो ऑप्शन है वहाँ पे जाएंगे, ठीक है। तो जैसे न्यू क्रिएट स्कीमा करते हैं तो यहाँ पे हमको जो भी आपको स्कीमा मीन्स क्या रहता है, स्कीमा मीन्स एक टेबल जो let suppose अभी हमको यूज़र का टेबल बनाना है तो वो यूज़र के जो टेबल का इंफॉर्मेशन है वो स्कीमा में स्टोर रहेगा। तो यहाँ पे हमको स्कीमा नेम देना है। तो अभी यहाँ पे मैं डेमो करके नेम देता हूँ। ओके, तो हमको यहाँ पे ओके करना है। जैसे ही यहाँ पे डेमो का जो स्कीमा है वो क्रिएट हो चुका है, उसके बाद फिर से हमको वहाँ पे क्लिक करके राइट क्लिक करना है और यहाँ पे हमको क्रिएट न्यू टेबल के ऑप्शन पे जाके क्लिक करना है। तो जैसे क्रिएट न्यू टेबल करते हैं यहाँ पे जो है MySQL table editor open हो जाता है। तो यहाँ पे आपको ऊपर टेबल नेम के यहाँ पे जो भी आपको आपका टेबल का नेम देना है वो टेबल का नेम डालना है। यहाँ पे अभी यूज़र करके मैं जो है टेबल क्रिएट करूँगा। उसके बाद जो है आपको यहाँ पे कुछ डेटाबेस डेमो जो है आपका जो स्कीमा नेम है यहाँ पे रहेगा। Then आपको यहाँ पे जो है आपके कॉलम नेम और डेटा टाइप जो रहते हैं हमारे वारकैर वगैरह जो भी रहते हैं वो यहाँ पे आएंगे, ऑटोमेटिकली आते हैं। यहाँ पे आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। तो फिर सबसे पहले अभी जो है मैं बेसिक आपको एक टेबल जो है टेबल के कॉलम नेम्स वगैरह यहाँ पे पुट करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जो है कॉलम नेम में सबसे पहले हम डालेंगे यूज़र आईडी करके, उसका डेटा टाइप जो है इंटीजर आएगा और ये जो रहेगा ये प्राइमरी की रहेगा। तो उसके बाद सेकेंड वाला कॉलम नेम लेते हैं हम यूज़र नेम। तो इसका डेटा टाइप जो रहेगा वो रहेगा वैरकैर और उसका साइज़ है 45, मीन्स आप 45 लेटर्स तक जो है आप यूज़र का नेम डाल सकते हैं। आपको अगर उससे ज़्यादा लेटर्स डालने तो आप यहाँ पे आके साइज़ उसका बढ़ा सकते हैं, ठीक है। अभी मैंने 100 कर दिया। उसके बाद यूज़र नेम लिया, उसके बाद उसका लास्ट नेम लेंगे, इसका भी डेटा टाइप varchar में ही रहेगा। Then हम यूज़र का सिटी लेंगे, ओके, उसका भी डेटा टाइप varchar में रखेंगे। Let suppose अगर आपको यूज़र का पिन कोड भी डालना है तो आप यहाँ पे पिन कोड करके जो है ले सकते हैं और आप इसको जो है इंटीजर में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो ये होगा हमारा कॉलम एंड जो भी उसकी डेटा टाइप्स है उसका स्ट्रक्चर हो गया। उसके बाद जो हमको सिंपली यहाँ पे अप्लाई चेंजेस करके जो है ऑप्शन यहाँ पे क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद जो है यहाँ पे आपको जो ऑटोमेटिक MySQL जो ब्राउज़र है वो ऑटोमेटिकली आपको एक क्वेरी बना के देता है, सेट करके देता है क्रिएट टेबल करके। जो भी हमको जो बेसिक डेटाबेस रहते हैं वहाँ पे जाके हमको खुद से टाइप करना पड़ता है, बट यहाँ पे बहुत सिंप्लीफाई वे में दिया गया है। सिर्फ आपको यहाँ पे आके अप्लाई चेंजेस पे क्लिक करके उसके बाद जो है आपको यहाँ से एग्जीक्यूट करना है। जैसे आप एग्जीक्यूट करते हो उसके बाद जो है आपका टेबल जो है डेटाबेस में क्रिएट हो चुका है। ठीक है, अब यहाँ पे हम डेमो में जाके देखते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे डेमो स्कीमा के अंदर यूज़र का टेबल जो है वो क्रिएट हो चुका है। आपको सिंपली डेमो के अंदर जाके राइट क्लिक करके मेक डिफ़ॉल्ट स्कीमा करना है यहाँ पे। तो सिंपली आपका जो यूज़र का टेबल रहेगा वो सिंप्लीफाई वे में आएगा। ये देखिए ऐसे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो है टेबल रेडी है। अभी हमको इस टेबल में है जो है एक बार क्यूरी फायर करके देखते हैं। अगर हमको क्यूरी फायर करना है तो आप यहाँ पे जो है एग्जीक्यूट करने के लिए एंटर क्यूरी मीन्स यहाँ पे बटन है उस पर क्लिक कर सकते हैं, अदरवाइज आप कंट्रोल एंटर भी दबा सकते हैं। तो आप जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पे user ID, user name, last name, city और उसका पिन कोड जो है यहाँ पे सब आ चुके हैं। आप यहाँ से जो है मैन्युअली भी जो है डेटा इसमें एडिट कर सकते हैं। ठीक है, तो जो अभी हमारा टेबल जो है डेटाबेस में क्रिएट हो चुका है। उसके बाद जो है हमको हमारे टेबल में वैल्यूज़ इंसर्ट करने हैं यूज़र के। तो वो कैसे करते हैं उसके लिए सिंपली आपको क्यूरी तो पता रहेगा इंसर्ट का, तो यहाँ पे टाइप करना है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा जो इंसर्ट का क्यूरी यहाँ पे रेडी है, इंसर्ट इनटू यूज़र। उसके बाद जो है यूज़र के जितने भी टेबल के कॉलम नेम है यहाँ पे आपको पुट करना है। अगर आपको सीक्वेंस वाइज में देना है तो आप मीन्स आपको डेटा जो है सीक्वेंस में चाहिए तो आप सीक्वेंस वाइज देंगे। उसके बाद जो है वैल्यूज़, उसके बाद जो है यूज़र आईडी के लिए यहाँ पे 1, उसके बाद यूज़र नेम जय, यूज़र का लास्ट नेम कुमार, यूज़र का जो सिटी है मुंबई और यूज़र का पिन कोड यहाँ पे पुट किया। और उसके बाद जो हमको ये क्यूरी को हमको सेमीकोलन से एंड करना है और उसके बाद जो है इसको हम रन करेंगे कंट्रोल एंटर करके। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 1 row affected by the last command. ठीक है, उसके बाद जो है हम यहाँ पे सिलेक्ट की क्यूरी फायर करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे टेबल में जो है यूज़र का डिटेल जो है इंसर्ट हो चुका है। ठीक है, उसके बाद जो है अभी हम और यूज़र के डिटेल्स जो है इंसर्ट करेंगे इसमें। तो अभी हमने हमारे टेबल में यूज़र के डिटेल्स इंसर्ट कर लिया है। उसके बाद हम अभी देखेंगे कि टेबल को अपडेट कैसे करते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पे क्यूरी फायर करेंगे।
तो अपडेट करने के लिए जो क्वेरी है यहाँ पे आप सामने देख रहे हैं, जैसे कि अपडेट, उसके बाद टेबल नेम, सेट, जो भी आपको चीज़ें अपडेट करनी है आपको यहाँ पे जो है उसका कॉलम नेम, उसके बाद जो है इक्वल टू साइन में आपको जो भी उसका अभी यूज़र नेम को अभी हमको अपडेट करना है तो यूवी युवराज का जो है हमको यूवी करना है, उसके बाद उसका सिटी हरियाणा करना है और जो पिन कोड है वो भी चेंज किया है हमने। वेयर का क्लॉज डालना है, उसके बाद जो आपको कंडीशन डालना है, मीन्स कौन से यूज़र आईडी में आपको ये यूज़र का डेटा जो है अपडेट करना है। तो यूज़र आईडी युवराज का है 4, तो उस वाले यूज़र आईडी के लिए हम जो है यहाँ पे टेबल, हमारा टेबल का जो डेटा है वो अपडेट करेंगे। उसके बाद जो है अभी हमको यहाँ से प्यूरीफायर करना है। ओके, वन रो अफेक्टेड करके आ रहा है नीचे। उसके बाद हम यहाँ से कंट्रोल एंटर करेंगे तो आप जैसे कि यहाँ पे देख रहे हैं यूवी, उसके बाद यहाँ पे जो पहले युवराज था यहाँ पे यूवी हो चुका है, सिटी का नेम भी चेंज हो चुका है और उसके बाद जो पिन कोड भी यहाँ से चेंज हो चुका है। तो हमारा जो सेकेंड वाला ऑपरेशन था अपडेट वाला वो भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। Then उसके बाद जो हम यहाँ पे देखेंगे delete table value, means table का जो सिंपली अगर आपको सपोज यूज़र आईडी 3 के लिए आपको डेटा डिलीट करना है, मीन्स ये वाला रो अगर आपको डिलीट करना है 3 एंड 4, तो वो कैसे करेंगे। और उसके बाद जो अगर आपको टेबल ही ड्रॉप करना है पूरा तो टेबल कैसे ड्रॉप करते हैं वो भी देखेंगे। तो डिलीट के लिए बहुत ही सिंपल क्वेरी है, यहाँ पे अभी हम पुट करेंगे delete from user where clause डालना है आपको और यूज़र का आईडी यहाँ पे आप पुट करेंगे, ठीक है। यूज़र आईडी let suppose अभी हमको अभी 4 नंबर का यूज़र आईडी वो डिलीट करना है। उसके बाद जो है कंट्रोल एंटर, तो अभी हमारा 1 रो जो है जा चुका है। देखिए अभी 4 नंबर का जो यूज़र था वो यहाँ से हट चुका है हमारे टेबल से, ठीक है। यहाँ पे अगर आपको 1 नंबर का डेटा डिलीट करना है तो यहाँ से आप कंट्रोल एंटर करके जो है डेटा 1 नंबर का भी जो डेटा था वो यहाँ से हट चुका है। तो ये हो गया डिलीट के बारे में। उसके बाद जो भी हमको हमारा स्कीमा जो है ड्रॉप करना है, मीन्स हमारा टेबल ही हमको पूरा का पूरा ड्रॉप करना है, डिलीट करना है। तो यहाँ पे जाके आप सिंपली जो है राइट क्लिक करोगे, उसके बाद जो है आपको ड्रॉप स्कीमा बोल सकते हैं। ड्रॉप स्कीमा जैसे आप करोगे तो आपका जो है डेटाबेस से वो स्कीमा पूरा हट जाएगा। अगर आपको टेबल ही सिंपली डिलीट करना है तो आप यहाँ पे यूज़र के टेबल पे जाके यहाँ से आप ड्रॉप टेबल बोल सकते हो। तो आपका जो स्कीमा है वो डेटाबेस में बना रहेगा, बट आपका टेबल जो है उस डेटाबेस से हट जाएगा। तो फिलहाल जो है हम अभी हमारा टेबल जो है ड्रॉप करेंगे हमारे डेटाबेस से। तो यहाँ पे सिंपली आपको ड्रॉप टेबल करना, उसके बाद आपको डिलीट ऑब्जेक्ट्स के लिए पूछता है, ठीक है। हम यहाँ पे ओके करेंगे तो जैसे हम ओके करेंगे ये देखिए रिफ्रेश हो चुका है और हमारा जो टेबल है यहाँ से डिलीट हो चुका है। अभी हम यहाँ पे क्वेरी अगर फायर करते हैं तो हम ये देखिए हमको कोई भी जो है डेटा डिटेल्स यहाँ पे नहीं मिलेगा। You try to execute an empty string, ठीक है। तो जो हमारा टेबल जो है पूरी तरीके से ड्रॉप हो चुका है। अगर हमको स्कीमा यहाँ से ड्रॉप करना है, मीन्स स्कीमा भी हटा देना है हमारे डेटाबेस से, Drop स्कीमा करेंगे, उसके बाद ओके, तो हमारा स्कीमा में जो है वो ड्रॉप हो चुका है। तो दोस्तों यही था सिंपली बेसिक MySQL के जो भी ऑपरेशन रहते हैं, अपडेट, Insert, Delete, Drop, जो भी ऑपरेशंस रहते हैं टेबल को कैसे MySQL के जो सॉफ्टवेयर है उसमें कैसे लाते हैं, ये सारी चीज़ें जो थी यही थी सिंपली इस वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe. Thank you for watching. जय हिंद।